आज हम बनाएंगे आलू मटर की आसान तरीके से स्वादिष्ट सब्जी। Aloo Matar ki sabji सभी को पसंद आती है और इसे हम अक्सर बनाते रहते हैं। इसे बनाने में समय भी कम लगता है और टेस्टी भी लगता है। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल में। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। गरम कढ़ाई में हम एक टेबल स्पून सरसों के तेल डालेंगे और तेल गरम होने पर चौथाई छोटी चम्मच जीरा और एक तेज़पत्ता डालकर चटकने देंगे। अब इसमें एक पिंच हींग ऐड करेंगे और इसे मिला लेंगे। अब यहाँ पर एक बारीक कटा हुआ प्याज और एक बारीक कटा हुआ हरा मिर्च डालेंगे और इन सभी को मीडियम फ्लेम पर अच्छे से भून लेंगे। यहाँ हमें प्याज को अच्छे से गोल्डन कलर आने तक भूनना है। प्याज का कलर चेंज हो गया है। अब इसमें हम एक चम्मच कूटा हुआ अदरक और लहसुन डाल देंगे और इसे भी प्याज के साथ भून लेंगे। प्याज में गोल्डन कलर आ गया है। अब हम इसमें मसाले ऐड कर लेंगे। तो हम यहाँ पर लेंगे एक छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच Kashmiri mirch powder, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर और आधे चम्मच जीरा पाउडर और साथ में हम आधे चम्मच काली मिर्च पाउडर भी ऐड कर लेंगे और इन सभी को एक से दो मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। दो मिनट बाद हम इसमें आधा कप टमाटर का पेस्ट ऐड करेंगे। इसे मैंने दो टमाटर को ग्राइंड करके ले लिया है। आप चाहें तो टमाटर को कद्दूकस करके या छोटे-छोटे टुकड़ों में काट कर भी ले सकते हैं। अब यहाँ तेज़पत्ता को निकाल सकते हैं क्योंकि इसका काम हो गया है। अब हम इसे पाँच से सात मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। मसाला भून गया है। अब इसमें 1 कप ताज़ा मटर डालेंगे और इसे भी मसालों के साथ अच्छे से पाँच से सात मिनट के लिए लो फ्लेम पर कवर करके पका लेंगे। बीच-बीच में हम इसे मिलाते भी रहेंगे। और हाँ, अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और वीडियो के रिगार्डिंग कोई सजेशन है तो आप हमें बता सकते हैं। अब इसमें चार उबले हुए आलू ऐड कर लेंगे। यहाँ हमने आलू को मीडियम साइज़ के टुकड़े में हाथ से तोड़ करके ले लिया है। आलू को तोड़ लेने से ग्रेवी अच्छी बनती है। और साथ में हम ऐड कर लेंगे स्वाद के अनुसार नमक और दो से तीन मिनट के लिए आलू और मटर को साथ-साथ पका लेंगे। अभी हम गैस का फ्लेम लो रखेंगे और लो फ्लेम पर ही इसे पकाएंगे। अब इसमें डेढ़ कप पानी डालेंगे और पानी डालकर अच्छे से मिला लेंगे। पानी डालने के बाद हम गैस का फ्लेम हाई कर देंगे और उबाल आने का वेट करेंगे। सब्जी में उबाल आ गया है। अब हम गैस का फ्लेम लो कर देंगे और इसे लो फ्लेम पर 10 मिनट के लिए पकने देंगे। बीच-बीच में हम इसे चेक कर लेंगे और मिला लेंगे। सब्जी पूरी तरीके से कुक हो गया है। अब यहाँ आधे छोटे चम्मच गरम मसाला और एक टेबल स्पून धनिया पत्ता डालकर इसे दो मिनट के लिए और पका लेंगे। इससे गरम मसाला का फ्लेवर सब्जी में अच्छे से आ जाएगा।
दो मिनट हो गए हैं और इसे हम चेक कर लेते हैं और मिला लेते हैं। देखिए, मटर भी अच्छे से पक गया है और आलू तो हमारा पका हुआ है। अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और इसे सर्व करेंगे। आप इस सब्ज़ी को पराठा, पूरी, चपाती या चावल के साथ सर्व कीजिए, सभी को बहुत पसंद आएगा। अगर आपको ये आलू मटर की रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लीजिएगा। Thank you, thanks for watching.